नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming। आज का वीडियो वैसे तो सबके लिए खास होने वाला है, लेकिन उनके लिए विशेष रूप से है जो medical professionals हैं, यानी डॉक्टर्स, Surgeons या कॉस्मेटिक practitioners, जो कॉस्मेटिक का कोई भी काम करते हों या सर्जरी करते हों या प्लास्टिक सर्जरी करते हों, इस तरह के लोगों के लिए डेंटिस्ट हो, आई, थ्रोट या नोज़ का जो डॉक्टर्स हैं या जो गाइनो से रिलेटेड हैं, हर तरह के डॉक्टर्स, हर तरह के सर्जन के लिए ये वीडियो कुछ खास होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हमारे मित्र हैं, डॉक्टर्स हैं जो पूछते रहते हैं कि कौन सा कैमरा उन्हें यूज़ करना चाहिए अगर वो सिनेमेटोग्राफी करना चाहते हैं अपने प्रोफेशन से रिलेटेड, या कौन सा गियर उनके वो लेना चाहिए, कौन से lights लेना चाहिए। तो उस पर बहुत सारे सवाल उठते हैं, अलग-अलग जवाब देना पड़ता है। लेकिन मैंने सोचा कि इस वीडियो में मैं पूरी तरह से एक ऐसा वीडियो का कॉन्सेप्ट बनाऊं जिसमें आपको पता चल जाए कि आपके प्रोफेशन के लिए कौन सा कैमरा, कौन सा गियर अच्छा हो। यहाँ पर हम जितने भी इक्विपमेंट्स के बारे में बात करेंगे उसका एक लिंक भी देंगे ताकि उस लिंक के ज़रिए उसके कॉस्ट, उसके बारे में और भी स्पेसिफिकेशंस आप जान लें। लेकिन सबसे पहले हम जानेंगे कि वाई कैमरा, यानी purpose of camera for medical professionals. Medical professionals के लिए कैमरा क्यों ज़रूरी है और उनका पर्पस क्या है। सबसे पहला पर्पस है फॉर डॉक्यूमेंटेशन। आप कोई भी दस्तावेज बनाना चाहते हैं या किसी मरीज का हिस्ट्री रखना चाहते हैं अपने पास, तो बेस्ट उपाय है कि उसका फोटोग्राफ्स या उसका वीडियोग्राफी आप करके फाइल बनाकर रखें। तो डॉक्यूमेंटेशन के लिए ये बेहतर ऑप्शन हो सकता है कैमरा। दूसरा है फॉर रिसर्च एंड डेवलपमेंट। अगर आपने डॉक्यूमेंटेशन करके रखा है वीडियोस के रूप में, स्टिल फोटोग्राफी के रूप में, तो उस पर रिसर्च वर्क हो सकता है, उस पर डेवलपमेंट का काम हो सकता है, यानी आर एन डी का वर्क हो सकता है, जो कि चिकित्सा के जगत में बहुत कुछ लोगों के लिए कर सकता है, यानी समाज का बहुत कल्याण हो सकता है। तीसरा वजह है फॉर एजुकेशनल पर्पस। सोचिए, जो विद्यार्थी बड़े डॉक्टर्स के पास जाकर नहीं सीख पा रहे हैं, अपने विद्यालय में है, अपने मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन उनको ऐसे ऐसे वीडियोस अगर मिल रहे हैं जो एक्सपर्ट हैं अपने काम में, वहाँ से उनको अगर वीडियोस मिल रहे हैं, प्रॉपर शूट किया हुआ, प्रॉपर एडिट किया हुआ, तो कितना ज़्यादा अच्छा रहेगा उन स्टूडेंट्स के लिए सीखना। यानी जो काम वो पाँच साल, छः साल, आठ साल में एक्सपीरियंस के द्वारा सीखेंगे, तो वही चीज़ वो दूसरे के एक्सपीरियंस से नज़दीक, यानी एक साल, डेढ़ साल, दो साल में भी सीख सकते हैं। देखिए, सेल्फ एक्सपीरियंस तो अलग चीज़ होता है, लेकिन अगर चीज़ें वीडियो के रूप में अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया जाए तो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। फोर्थ है फॉर रिमोट ट्रीटमेंट। देखिए, आप दूर बैठे किसी एक्सपर्ट डॉक्टर से रिमोटली ट्रीटमेंट ले सकते हैं। अगर आपके पास कैमरा equipment अच्छा है, आपके पास गियर अच्छा है, तो आप अपने ऑपरेशन के जरिए, यानी जो डॉक्टर उतना एक्सपीरियंस होल्डर नहीं है लेकिन काम अच्छा करते हैं, तो किसी बड़े डॉक्टर के साथ बैठ करके भी रिमोटली अपना काम कर सकते हैं और मरीज को बेहतर से बेहतर रिजल्ट दे सकते हैं। और फिफ्थ है फॉर अवेयरनेस एंड प्रमोशन।
देखिए, कई तरह की बीमारियों का इलाज, कई तरह के नए-नए ऑपरेशन, कई तरह के ऐसे संसाधन जो medical professionals को नया-नया पता चलता है, तो उसका अवेयरनेस भी ज़रूरी है लोगों के बीच में। आपको अगर पता ही ना हो कि किस तरह का इलाज नया निकला है, किस तरह का ऑपरेशन नया निकला है, तो आप उन डॉक्टर के पास जाएंगे ही नहीं। तो अवेयरनेस कराना भी ज़रूरी है। अगर आपके पास अच्छा equipment है और उसके ज़रिए अच्छा वीडियो आपने बनाया, डॉक्यूमेंट्री काइंड ऑफ वीडियो बनाया, मैं पेड एडवर्टाइजमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अवेयरनेस और प्रमोशन इसकी बात कर रहा हूँ कि किसी भी चिकित्सा को आप प्रमोट कर सकते हैं लोगों के बीच में और वहाँ से भी आपको अच्छे क्लाइंट्स मिल सकते हैं, यानी जिनको आपकी ज़रूरत है वो आप तक पहुँच सकते हैं। तो इन सारे वजहों से ये पता लगाया जा सकता है कि एक कैमरे की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है डॉक्टर्स को। चलिए अब हम बात करेंगे कि कौन-कौन से कैमरे आपको लेने चाहिए, किस तरह का कैमरा होना चाहिए, उसका स्पेसिफिकेशंस क्या होने चाहिए, और कुछ कैमरा हम खुद रिकमेंड करेंगे और उसका लिंक भी आपको देंगे कि आप कैसे उसे परचेज कर सकते हैं। Suitable cameras for external use. देखिए, अगर एक्सटर्नल यूज़ यानी जो ऑपरेशन हो रहा है, जो ट्रीटमेंट हो रहा है, उसको अगर बाहर से शूट किया जा रहा है, दूर से शूट किया जा रहा है, भले ही क्लोजअप लें, वाइड एंगल पर शूट करें, कुछ भी, तो वो एक्सटर्नल यूज़ Camera Equipment के श्रेणी में आता है। तो उसके लिए कौन-कौन से equipment आपको लेना चाहिए, सबसे पहले बात करेंगे कैमरा की। इसके लिए आपको ज़रूरी है मिररलेस हाइब्रिड कैमरा की। हाइब्रिड कैमरा क्यों? ऐसा कैमरा जो फोटोग्राफी भी बहुत अच्छा करता हो और सिनेमेटोग्राफी भी बहुत अच्छा करता हो, यानी वीडियोग्राफी भी बहुत अच्छा करता हो, इस कैमरे को हाइब्रिड कैमरा कहते हैं। क्योंकि एक डॉक्टर को स्टिल फोटोग्राफ्स की भी ज़रूरत पड़ती है और अच्छी क्वालिटी में वीडियोग्राफी की भी ज़रूरत होती है, यानी वीडियो फुटेजेस की भी ज़रूरत होता है। तो इस तरह के कैमरे में आप कौन-कौन से खास स्पेसिफिकेशंस को देखेंगे, सबसे पहले ये जानते हैं। पहला स्पेसिफिकेशन है फुल फ्रेम, यानी आपका कैमरा फुल फ्रेम होना चाहिए। आप क्रॉप कैमरे की तरफ, क्रॉप सेंसर की तरफ ना जाएं, आप full frame camera, full frame sensor, full frame lens वाला कैमरा ही लें ताकि आपकी इमेज और वीडियो की क्वालिटी बेहतर आ सके। दूसरा, मिनिमम 40 प्लस मेगापिक्सल। आपका जो कैमरे का सेंसर हो वो मिनिमम 40 प्लस मेगापिक्सल का कैमरा हो, ताकि आपका जो पिक्सल है अगर बड़ा इनलार्ज भी करे तो फटे ना, क्योंकि कई बार आपको इनलार्ज करके किसी खास छोटे चीज को दिखाना पड़ सकता है वीडियो में भी और इमेज में भी। तीसरा है मिनिमम 4K वीडियो कैप्चर। आपका कैमरा 4K कंपैटिबल होना चाहिए, यानी मिनिमम 4K का रेजोल्यूशन पर वीडियो कैप्चर जरूर करें, क्योंकि आजकल 4K आम हो गया है। ठीक है, आपके पास अगर 6K 8K का कैमरा है तो और अच्छा है, लेकिन मिनिमम 4K होना चाहिए, सिर्फ 1080p होने से काम नहीं चलेगा। और नेक्स्ट है लो लाइट सेंसिटिव सेंसर। आपका जो सेंसर होना चाहिए वो सेंसिटिव होना चाहिए लो लाइट के लिए, यानी लो लाइट पर भी ग्रेन्स ना आए।
देखिए क्या होता है कि ऑपरेशन के दौरान कई बार ऐसा होता है कि आप एक्स्ट्रा लाइट नहीं दे सकते हैं पेशेंट के ऊपर, तो उस समय जो अवेलेबल लाइट है उस लाइट पर भी बहुत अच्छे से शूट हो, बहुत ही शार्प शूट हो, तो इस तरह का सेंसर होता है। जो अच्छी क्वालिटी के कैमरे होते हैं उसके सेंसर अच्छे होते हैं, यानी उसका आईएसओ रेंज अगर आप बढ़ा भी देते हैं तो आईएसओ के बढ़ने पर भी उसमें पिक्सल्स नहीं फटते हैं। और लास्ट है ईजी स्ट्रीमिंग फैसिलिटी। कोई भी कैमरा लें तो उसमें स्ट्रीमिंग की फैसिलिटी ज़रूर हो, क्योंकि कई बार आपको लाइव जाना पड़ता है, तो लाइव के लिए आपका जो नॉर्मल लैपटॉप का या डेस्कटॉप का जो वेबकैम होता है वो काफ़ी नहीं होता है, उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। तो आपको लाइव जाने के लिए भी अच्छे ढंग से ऑपरेशन या पेशेंट के कुछ खास चीज़ों को दिखाने के लिए ज़रूरी होता है कि आपका कैमरा भी अच्छा हो और उसमें स्ट्रीमिंग फैसिलिटी इतनी ईजी हो कि आप एक बटन टच करके भी आराम से स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। तो इतने खास चीज़ें अगर आपके कैमरे में है, मिररलेस कैमरा हो, फुल फ्रेम कैमरा हो, तो आपका काम बन सकता है। अब हम आपको बताएंगे कि सोनी और कैनन में कौन से ऐसे कैमरे हैं जिसे आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैमरे हैं। तो आपका समय मैं बचाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे रिसर्च करने के बाद दो कैमरे हमने निकाले हैं, एक सोनी में एक कैनन में। जो सोनी लवर्स हैं उनको सोनी के कैमरा, और जो कैनन लवर्स हैं, जैसे मुझे कैनन के कैमरा पर्सनली पसंद आते हैं, जबकि सोनी का कैमरा भी बहुत अच्छा है, तो उसमें कौन सा कैमरा आप लें, कौन सा लेंस आप लें, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले सोनी के कैमरे पर आते हैं। रिकमेंडेड जो सोनी का कैमरा है वो है Sony Alpha 7R5। देखिए इस कैमरे की बॉडी जो है उसकी कीमत लगभग 3,15,000 के आसपास में है, तीन लाख तीन पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के अंदर है, हो सकता है कुछ और कम भी हो जाए। और इस कैमरे का जो मेन पर्पज़ है वो है बेहतर इमेज क्वालिटी, यानी आप अगर स्टिल फोटोग्राफी करते हैं तो बेहतर आएगा, और इसमें वीडियो भी 4K का बहुत ही अच्छा आता है, यानी शार्प वीडियो आता है। तो इस तरह के कैमरा डेफिनेटली medical professionals के लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकता है। लिंक मैं दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर के आप इसके और भी स्पेसिफिकेशंस को चेक कर लीजिए। दूसरा, कैनन में अगर आप जाते हैं, रिकमेंडेड जो कैनन का कैमरा है वो है Canon EOS R5। ये 45 मेगापिक्सल यानी 45 मेगापिक्सल का कैमरा है, 8K का रॉ वीडियो शूट करता है और बेहतरीन क्वालिटी देता है। और इस कैमरे का जो तकरीबन कीमत है सोनी के बराबर ही है, यानी आर सेवन फाइव के बराबर ही आपको इसका मिलेगा, यानी 3,20,000 के आसपास में ये कैमरा आपको पड़ेगा। लेकिन ये कैमरा बेहतरीन है। इसका अब मार्क टू भी आने वाला है जिसमें कुछ चीज़ें और ज़्यादा दिया जा रहा है, तो आप उसके लिए इंतज़ार कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप आर फाइव भी अगर आप लेते हैं तो 5 साल के लिए आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि इस टक्कर का कोई कैमरा अभी 5 साल के अंदर बहुत ज़्यादा कुछ उच्च वर्ग में नहीं आ पाएगा।
अब हम आते हैं लेंसेज पर। अगर आप ये कैमरा लेते हैं तो आपको इनके लिए लेंसेज कौन-कौन से लेने पड़ेंगे, सोनी और कैनन का एक-एक करके मैं बताऊंगा। तीन तरीके का लेंस मैं बात करूंगा कि तीन अगर लेंसेज हो इस कैमरे के साथ तो आपका सब काम हो सकता है, यानी मेडिकल से रिलेटेड जितना भी वर्क होना चाहिए वो तीन लेंसेज से पूरा हो सकता है। पहला प्रोफेशनल लेंस की ज़रूरत पड़ेगी, वो है मैक्रो लेंस। मैक्रो लेंस क्या होता है कि आप कैमरे को सब्जेक्ट के काफ़ी नज़दीक लेके जा सकते हैं, यानी उस लेंस के ज़रिए आप बहुत नज़दीक से भी शूट कर सकते हैं और डिटेल में शूट कर सकते हैं। अगर आप कोई ऑपरेशन की प्रक्रिया हो रही है तो उसमें बहुत सूक्ष्म सूक्ष्म चीज़ें होती है, कुछ स्टिचिंग हो रही है और उसको आप काफ़ी नज़दीक से शूट करना चाहते हैं, तो उसके लिए अगर दूर से जूम करेंगे तो उतना ज़्यादा अच्छा क्वालिटी नहीं होगा जितना मैक्रो क्वालिटी देता है। तो आप काफ़ी नज़दीक ले जाके कर सकते हैं। हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, जब एडवर्टीज़मेंट वगैरह करते हैं तो डायमंड का अगर शूटिंग करना होता है ना, छोटे छोटे डायमंड, उसके एक एक कट को दिखाना होता है, तो उसके लिए हम लोग मैक्रो लेंस यूज़ करते हैं। उसी तरह से अगर हम तो आ, मेडिकल लाइन के नहीं हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि डॉक्टर्स को भी अगर छोटी से छोटी चीज़ को अगर आ, दिखाना है तो उनको मैक्रो लेंस यूज़ करना चाहिए। और अगर 100 mm का मैक्रो लेंस यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी दूर से आप उसको मैक्रो की तरह यूज़ कर सकते हैं और छोटी से छोटी चीज़ को आप डिटेल में आप शूट कर सकते हैं, चाहे फोटोग्राफी के रूप में हो या वीडियोग्राफी के रूप में। इसमें जो सोनी का लेंस आता है वो है Sony E mount F E ninety M M F two point eight macro G O S S lens, जो फुल फ्रेम का लेंस होता है। इससे अगर आप शूट करते हैं 90 एम एम, 100 एम एम के नज़दीक ही है, इससे अगर आप थोड़ा सा शूट करते हैं दूर से भी तो आप काफ़ी नज़दीक का चीज़ भी बहुत ही एनलार्ज वे में दिखा सकते हैं। और इसकी जो क्वालिटी है बेहतरीन है, 2.8 का ओपनिंग मिलता है, यानी लो लाइट पर भी अच्छा काम कर सकता है। और इसी का आते हैं कैनन का। अगर आपने कैनन का कैमरा खरीदा है तो आपको कौन सा लेंस लेना चाहिए? आपको लेना चाहिए Canon R F hundred M M F two point eight L macro I S U S M. देखिए यू एस एम के होने से आपका लेंस स्टेबलाइज रहेगा, बहुत ज़्यादा स्टेबलाइजेशन मिलेगा और ऑटो फोकस में भी मदद मिलती है। बहुत सारी चीज़ें हैं। और मैक्रो लेंस से जो आप डिटेल निकालेंगे, यानी 100 एम एम का होने की वजह से आप थोड़ा दूर रख करके भी डिटेल जो निकालेंगे तो छोटी सी छोटी चीज़ का डिटेल आपको मिल सकता है। नेक्स्ट है low light mid close zoom lens. देखिए लो लाइट यानी इसका ओपनिंग ज़्यादा होना चाहिए। ओपनिंग बहुत ज़्यादा तो नहीं, बहुत ज़्यादा होगा तो बहुत महंगा भी हो जाता है, तो 2.8 का ओपनिंग बढ़िया है। अगर आपका एपर्चर का ओपनिंग 2.8 भी है तो काफ़ी लो लाइट में भी आप अच्छा शूट कर सकते हैं। और शॉर्ट जूम है, ये क्या करता है, मिड शॉट और क्लोज शॉट के लिए बेहतरीन है और इसमें आप वो सारा काम कर सकते हैं जो एक वाइड रेंज में किसी भी medical professionals को ज़रूरत पड़ती है, वीडियोग्राफी के लिए हो या फोटोग्राफी के लिए हो। और ये लेंस का जो एम एम होता है वो होता है 24 से 70 एम एम के बीच में। तो उस पर सोनी का कौन सा लेंस काम करेगा? उस पर लेंस काम करेगा Sony E mount F E twenty four seventy M M F two point eight G M full frame lens. देखिए ये लेंस चौबीस सत्तर का लेंस है और ये बहुत ही कॉमन लेंस है, लेकिन डॉक्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि चौबीस एम एम काफ़ी हद तक तो नहीं, लेकिन कुछ हद तक वाइड भी ले लेगा। और सेवेंटी एम एम में चले जाएंगे और उसमें ज़्यादा जगह नहीं होता है। ऐसा नहीं कि बहुत दूर के किसी चीज़ को आपको शूट करना है तो आपको सेवेंटी एम एम से ऊपर का लेंस चाहिए, नहीं चाहिए। सेवेंटी एम एम में काफ़ी क्लोज भी आप ले लेंगे और ज़्यादा क्लोज लेना है तो आपके पास मैक्रो लेंस तो ऑलरेडी है। तो चौबीस सत्तर लेंस ऐसा है कि आपका मैक्सिमम काम इसी लेंस से कंप्लीट हो जाएगा, जो आपके ऑपरेशन के दौरान या किसी मरीज से आप बात कर रहे हैं, किसी भी पेशेंट से आप बात कर रहे हैं तो उनका अगर बाइट लेना है, किसी डॉक्टर का बाइट लेना है, कोई इंटरव्यू कर रहे हैं, कोई दो लोग मिलकर के बातचीत कर रहे हैं, तो ये सारा चीज़ चौबीस सत्तर के लेंस से आपका कंप्लीट हो सकता है। तो ये लेंस बहुत ज़रूरी है। इसका जो लिंक है मैं ऑलरेडी दे रहा हूँ। और अगर कैनन पर जाते हैं, चौबीस सत्तर का ही लेंस है तो उसको कहेंगे Canon U S A R F twenty four seventy M M F two point eight L I S U S M lens. देखिए ये भी यू एस एम लेंस है और कैनन का यू एस एम बहुत ही बेहतर काम करता है। टू पॉइंट एट का है, यानी काफ़ी अच्छा ओपनिंग मिल जाएगा, लो लाइट पर काम करेगा। और चौबीस सत्तर में जैसा कि पहले लेंस के बारे में बताया है सोनी में, तो उसी तरह से चौबीस सत्तर में आप मैक्सिमम चीज़ इससे शूट कर सकते हैं। और लास्ट जो लेंस है वो है low light wide short zoom lens. देखिए सर्जिकल प्रोसेस को अगर थोड़ा सा वाइड एंगल से शूट करना है, यानी दूर से आपको दिखाना है, ढेर सारे डॉक्टर हैं और वहाँ ऑपरेशन हो रहा है तो वहाँ कैमरा नज़दीक नहीं ले जा सकते हैं और सारे लोगों को आपको दिखाना है एक साथ, तो आप हाई एंगल पर उस कैमरे को फिट करेंगे तो सब लोग एक साथ दिखाई दे सकते हैं वहाँ पर। तो ये एक ऐसा लेंस है जो आपको वाइड एंगल में दो तीन तरह की वैरायटी दे सकता है। और ये जो एम एम होता है वो 15 टू 35 होता है, यानी 15 एम एम का वाइड एंगल मिल जाएगा और 35 एम एम का आपको लगभग क्लोज मिल जाएगा। क्लोज तो ज़्यादा नहीं होता है लेकिन काफ़ी हद तक हो जाता है। तो मेनली इसका 15 एम एम काम आता है, 15 एम एम, 16 एम एम, 18 एम एम में काफ़ी वाइड एंगल पर आप शूट कर सकते हैं। तो इसका जो सोनी का लेंस है वो है Sony E mount F E sixteen thirty five M M F two point eight G M full frame lens. देखिए यहाँ पर 16 एम एम से मिलेगा आपको। सोनी में अगर आप जाएंगे ई माउंट में तो आपको 16 एम एम से 35 एम एम का लेंस मिलेगा, काफ़ी अच्छा वाइड मिलेगा 16 एम एम में भी, और 35 में काफ़ी नज़दीक तक आप जा सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्लोज तो नहीं लेकिन अच्छा खासा ले सकते हैं। जैसे अभी हम जो शूट कर रहे हैं ये 35 एम एम का ब्लॉक लेंस है और उस पर हमारी शूटिंग हो रही है। कुछ ही दूर पर तकरीबन चार फीट पर ये कैमरा रखा हुआ है और मेरा इतना पोर्शन आ रहा है, तो आपको एक अंदाज लग गया कि 35 एम एम से आपको क्या शूट करने को मिलेगा। तो 16 टू 35 एम एम का जो लेंस है बेहतरीन लेंस है। 2.8 के होने की वजह से आपको काफ़ी लो लाइट में भी शूटिंग करने का अवसर ये देता है। अब कैनन पर आते हैं। कैनन पर यही लेंस 15 से शुरू होता है, 15 35।
लेंस का नाम है Canon R F fifteen thirty five M M F two point eight L I S U S M lens. देखिए ये लेंस यू एस एम है तो अच्छा होगा ही, यू एस एम का बहुत सारी चीज़ें हमने पहले ही बता दिया है। और 15 एम एम यानी ये थोड़ा सा ज़्यादा वाइडर होगा। आप सोनी पर जितना जाएंगे 16 पर, 16 से थोड़ा सा वाइडर है, आपको आंख से थोड़ा बहुत पता चलेगा अगर दो कैमरे को सामने सामने रखते हैं सेम लेंस लगा करके, एक पर 15 एक पर 16 करके, तो थोड़ा सा लगेगा कि 15 जो लेंस है वो थोड़ा वाइडर है, लेकिन काम सेम करेगा। इसका भी 2.8 का ओपनिंग मिलेगा और अच्छा लो लाइट पर आपको परफॉर्मेंस देगा। अब हम आते हैं कैमरा गियर्स पर, यानी कैमरे के लिए कौन-कौन से गियर, कौन-कौन सी चीज़ों की संसाधन और की ज़रूरत पड़ेगी, तो उस पर आते हैं। पहला है ट्राइपॉड। किसी भी कैमरे को स्थिर रखने के लिए या आपको पैनिंग करना है, टिल्ट अप टिल्ट डाउन करना है, मूवमेंट करना है कैमरे को वहीं पर रख करके कैमरे को, तो काफ़ी अच्छा सॉफ्ट मूवमेंट होना चाहिए। तो इसके लिए फ्लूइड हेड वाला आपको ट्राइपॉड की ज़रूरत होती है। वैसे ट्राइपॉड 5000 से ही स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर कुछ स्पेशल ट्राइपॉड के बारे में बता रहे हैं। उनमें से जो ट्राइपॉड आपको अपने बजट में सूट करे वो लीजिए, क्योंकि बहुत सस्ता ट्राइपॉड नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उसका जो जर्क होता है बहुत ही गंदा लगता है इस बड़े स्क्रीन पर जब आप देखते हैं। तो, तो ये दो ट्राइपॉड मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको मिल जाए तो इसे ज़रूर लीजिए। इसका भी लिंक आपको मैं दे रहा हूँ। पहला ट्राइपॉड है Manfrotto tripod kit with fluid head. देखिए अमेज़न का यहाँ लिंक दिया जा रहा है, इसके ज़रिए आप जा सकते हैं। इसके बाकी जो स्पेसिफिकेशंस है, प्राइस है, वो आप देख सकते हैं। और दूसरा है कुछ सस्ता है, वो है small rig heavy duty tripod with 360 degree fluid head. इसका भी लिंक दिया जा रहा है। ये हेवी ड्यूटी है लेकिन ये सस्ता है, यानी मैनफोटो बहुत ही ज़्यादा रिनाउंड ब्रांड नेम है ट्राइपॉड के लिए जो प्रोफेशनल्स यूज़ करते हैं। लेकिन ये दूसरा वाला है, ये भी अच्छा ट्राइपॉड है, कहीं से भी कमी नहीं है, लेकिन इसका प्राइस आधे से भी कुछ कम है मैनफोटो से। चलिए आप उसका भी लिंक देख करके आप इसका प्राइस और स्पेसिफिकेशंस देख लीजिए। अब आते हैं lights पर। देखिए आपको अपने शूटिंग के लिए lights की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कोई भी आर्टिफिशियल लाइट देकर ही बेहतर आपको रिजल्ट मिलता है। आर्टिफिशियल लाइट में पहले चलता था टंगस्टन लाइट जो काफ़ी गर्मी देता था। अब आपको यूज़ करना है एलईडी lights. कई तरह के होते हैं, जो फिक्स एलईडी लाइट होते हैं यानी वाइट लाइट होते हैं, कई डे नाइट लाइट होते हैं यानी उसमें येलो टोन एक होता है, एक वाइट टोन होता है, यानी डे के लिए आप वाइट टोन यूज़ करेंगे, अगर नाइट शूट करना है तो येलो लाइट यूज़ करेंगे। और एक होता है आरजीबी, जिसमें आरजीबी कलर होते हैं, रेड ग्रीन ब्लू से आप कई तरह के मल्टी कलर आप बना सकते हैं। तो इनके बारे में समझते हैं कि कौन-कौन से लाइट आपके लिए ज़रूरी है। यानी एक डॉक्टर को अगर चाहिए, medical professionals को अगर चाहिए अपने शूटिंग के लिए, चाहे डॉक्यूमेंट्री बना रहे हो या किसी भी तरह का शूटिंग कर रहे हैं जिसका लाइव प्रसारण करना हो, कोई डॉक्यूमेंट्स के लिए बना रहे हैं, कोई रिसर्च के लिए बना रहे हैं, कोई एजुकेशन के लिए बना रहे हैं, तो कौन-कौन से लाइट की ज़रूरत पड़ती है। पहला फ्लैक्सी लाइट। देखिए फ्लैक्सी लाइट क्या होता है, ये फ्लेक्सिबल होता है, ये एक चटाई की तरह होता है जिसे आप कहीं भी मोड़ सकते हैं।
कुछ भी कर सकते हैं। ऐसे जगह जहाँ पर बहुत कम जगह हो या आपको अलग से लाइट लगाने के लिए कोई जगह नहीं मिल रहा हो तो वहाँ पर आप फ्लेक्सी लाइट का यूज़ करिए। एक तो इसका कलर बहुत ही अच्छा ट्यून्ड होता है, यानी इसका कलर टेम्परेचर बेहतर होता है। आप बाई कलर अगर लेते हैं तो डे और नाइट का कलर आपको एक्यूरेट मिलेगा। और इसमें जो टोन होते हैं, जिस स्किन का टोन होता है, क्योंकि ऑपरेशन हो रहा है या कोई भी चीज़ का इलाज हो रहा है तो आपको बेस्ट क्वालिटी का कलर मिलना चाहिए, यानी स्किन का जो एक्चुअल कलर है वो मिलना चाहिए। तो इस लाइट की खासियत है कि आपको एक्चुअल कलर निकाल करके देता है, तो ये डेफिनेटली डॉक्टर्स के लिए ज़रूरी है। तो इसमें गोडॉक्स का वैसे तो बहुत सारे अच्छे अच्छे और भी कंपनियां हैं, उसके फ्लैक्सी लाइट और भी महंगे, लेकिन गोडॉक्स का लाइट अपेक्षाकृत सस्ता और बेहतरीन है, बहुत अच्छा ब्रांड है गोडॉक्स। उसका एक लाइट आता है गोडॉक्स का F L one hundred, hundred watt का bi colour flexible L E D light, जो कि चालीस बाई साठ सी एम का होता है, सेंटीमीटर का होता है। तो इतना बड़ा लाइट होता है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट लाइट है bi colour L E D light pair. देखिए, कई बार आपको ज़रूरत होता है कि एक लाइट से काम नहीं चलता है, आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं या ऑपरेशन हो रहा है, दूर से आपको शूट कर रहे हैं, किसी का बाइट ले रहे हैं या दो लोगों के बीच में कोई बातचीत हो रही है जो medical professionals के लिए ज़रूरी है, तो वहाँ पर दो लाइट होना चाहिए। एक एक सज्जन के लिए आप फेस लाइट बनाइए, दूसरा दूसरे के लिए बनाइए। अगर आमने सामने है तो दो लाइट लगा दीजिए, एक लाइट एक का बैक लाइट कहलाएगा, दूसरा लाइट दूसरे का फेस लाइट कहलाएगा और दोनों वाइस वर्सा होगा। तो ऐसे में दो एक तरह के लाइट की ज़रूरत होती है। और ये लाइट हम जो यहाँ पर दे रहे हैं, ज़्यादा महंगा नहीं दे रहे हैं, क्योंकि इसका जो गोडॉक्स का आता है वो बहुत ही महंगा होता है, तो उसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ, ऑपरेशन के लिए जो फ्लेक्सी लाइट है वो हमने महंगा इसलिए रखा है क्योंकि वो वहाँ पर ज़रूरत है, लेकिन यहाँ पर एक दूसरा लाइट मैं दे रहा हूँ, पेयर लाइट, वो काफ़ी अच्छा है और अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। और वो लाइट है Eloise bi colour LED video soft light panel kit. इस पैनल किट में आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी ताकि आप दो लाइट को आराम से ट्राइपॉड पर यूज़ कर सकें। और हमारा जो तीसरा लाइट है वो है R G B L E D light. R G B red green blue को कहते हैं, यानी इसमें किसी भी तरह का कलर बना सकते हैं। कई तरह के इसमें इफेक्ट्स हैं जो इफेक्ट आपको यूज़ करने के लिए होता है। कई बार क्या होता है कि आपको कोई शॉर्ट फिल्म बनाना है, किसी भी तरह का आपको फिक्शन थोड़ा दिखाना पड़ सकता है, कोई अवेयरनेस आप ला रहे हैं तो उसमें कुछ चीज़ें, क्योंकि देखिए डॉक्टर्स बहुत क्रिएटिव होते हैं, वो कई चीज़ को बोरिंग ढंग से नहीं दिखाना चाहेंगे। भाई ऑपरेशन बहुत बोरिंग तरीके से होता है, ठीक है, एजुकेशन के लिए ठीक है, लेकिन जब अवेयरनेस कोई फिल्म बना रहे हैं तो उसमें कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए इंटरेस्टिंग वे, ताकि लोग उसके साथ कनेक्ट कर सकें। तो ऐसे में आरजीबी लाइट का बहुत बड़ा महत्व होता है। आरजीबी लाइट में किसी भी तरह का कलर आप बना सकते हैं, हमने जो यहाँ पर लाइट दिया है, वैसे आरजीबी लाइट कई तरह के होते हैं, यहाँ पर जो हमने लाइट दिया है वो ट्यूब के आकार का होता है, हाथ से पकड़ के रख सकें, कहीं पर आप रख दें और उसका कलर कोई भी चीज़ आप बना लीजिए। इस तरह का दो लाइट अगर आप परचेज कर लेते हैं तो आपका बहुत सारा काम हो सकता है, यानी आप इमोशन को दिखा सकते हैं, आपको थोड़ा सा रेडिश दिखाना है, आपको थोड़ा सा ब्लूइश दिखाना है ताकि कूल इन्वायरमेंट लगे, तो आपको थोड़ा सा ब्लू करके दिखा सकते हैं। उसमें कलर टेम्परेचर को अलग से चेंज कर सकते हैं, उसकी इंटेंसिटी को अलग से वॉल्यूम की तरह, जैसे रेडियो में वॉल्यूम होता है या टेप रिकॉर्डर में होता है या किसी भी म्यूज़िक सिस्टम में होता है, तो उस तरह से लाइट को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, रेगुलेटर रेगुलेट कर सकते हैं। तो अच्छा इसके अंदर सारी व्यवस्था है। लाइट थोड़ा सा महंगा है लेकिन बहुत काम का है। तो तीन तरह के जो लाइट है इसको अगर आपने ले लिया तो हर तरह का काम, हर तरह का वीडियो आप शूट कर पाएंगे। ये तो हो गया एक्सटर्नल कैमरे के बारे में। अब हम इंटरनल कैमरे के बारे में कुछ बात करेंगे। इंटरनल मतलब एंडोस्कोपिक कैमरा। बहुत सारे ऐसे शरीर में जगह होता है, ऑपरेशन करना होता है जो बाहर से संभव नहीं है, अंदर से आपको करना होता है, जो आजकल बहुत ज़्यादा हो गया, यानी ऊपर से बिना चीड़ फाड़ किए अंदर से आप कैमरा लगा करके अंदर की चीज़ों को देखते हुए आप ऑपरेशन कर सकते हैं या इंस्पेक्शन कर सकते हैं, कोई भी इंस्पेक्ट कर सकते हैं कि अंदर हो क्या रहा है। तो इसके लिए जो कैमरा आता है उसे एंडोस्कोपिक कैमरा कहते हैं, इसे प्रोब कैमरा भी कहा जाता है। तो प्रोब कैमरा तो हम लोग यूज़ कर लेते हैं, लेकिन एंडोस्कोपिक कैमरा काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल होता है क्योंकि आपके शरीर के अंदर जाता है तो उसमें कोई भी जीवाणु ना रह जाए, इस तरह का उसका मटेरियल रहता है, तो उन मटेरियल का कॉस्ट होता है। तो इसके लिए जो बेस्ट तीन ब्रांड हैं जो इस तरह के कैमरे बनाते हैं एंडोस्कोपी के लिए, यानी मेडिकल लाइन के लिए, medical professionals के लिए, वो तीन कंपनी कौन-कौन से हैं। पहला है रिचर्ड वुल्फ, जो जर्मनी की कंपनी है, 1906 में ये आया था और ऑपरेशन से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें बनाता है और बहुत महंगे-महंगे उपकरण बनाता है, और उन्हीं में से एंडोस्कोपी कैमरा भी है। बहुत महंगा कैमरा इनका है लेकिन यूज़फुल है। दूसरा कंपनी है ओलंपस, जो 1919 में आया, ये अमेरिका का कंपनी है, 1919 में ये कंपनी लॉन्च हुआ था। और ओलंपस का नॉर्मल कैमरा यानी जो हम लोग यूज़ करते हैं वो कैमरा भी है, प्रोफेशनल्स के लिए भी है, सिनेमाटोग्राफर्स के लिए भी है, वीडियो और स्टिल फोटोग्राफी के लिए भी ये कैमरा यूज़ होते हैं। लेकिन इनका एक सेक्शन है जो मेडिकल लाइन के लिए कैमरा बनाते हैं और ये कैमरा भी काफ़ी अच्छा है, सेंसिटिव है और काफ़ी पतले पतले होल वाले कैमरे भी इन्होंने बनाए हुए हैं, lights वाले कैमरे बनाए हैं और बाकी कैमरे के बारे में हम आगे बताएंगे। लेकिन ओलंपस का कैमरा ज़बरदस्त होता है और इसके अलग-अलग सेक्शन होते हैं। जैसे एक होता है सिर्फ कैमरा, दूसरा होता है उस कैमरे को जहां पर आप प्ले करके देखेंगे या रिकॉर्ड करेंगे, और तीसरा होता है दोनों के बीच के जो वायर होते हैं उसको अलग से आप कैसे लेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग हैं और ये काफ़ी महंगे कैमरे होते हैं। और तीसरा है रुडोल्फ मेडिकल, 1950 की ये कंपनी है, जर्मन कंपनी है और ये भी ऑपरेशन से रिलेटेड बहुत सारे उपकरण बनाते हैं और इसमें कैमरा भी है और इसके भी कैमरा काफ़ी महंगे और अच्छे होते हैं।
लेकिन यहाँ हम दो और कैमरे के बारे में बताएंगे जो अपेक्षाकृत काफ़ी कम कीमत का है लेकिन यूज़फुल है, जिसमें से पहला है E S C Medicams endoscopy laparoscopy camera. देखिए ये लेप्रोस्कोपी के लिए है, यानी आप इंटरनली ऑपरेशन कर रहे हैं, बाहर से देखकर कुछ होल किया जाता है, उसमें कैमरा डाला जाता है और जैसे चॉपस्टिक से आप कुछ चाइनीज़ खाना खाते हैं उसी तरह का चॉपस्टिक टाइप का कुछ चीज़ें होता है जिसके ज़रिए पेट के अंदर या कहीं पर भी आप लेप्रोस्कोपी के ज़रिए आप ऑपरेशन कर सकते हैं। इसके बारे में डॉक्टर्स ज़्यादा अच्छा बताएंगे, लेकिन ये कैमरा हमने देखा, इसके बारे में चेक किया तो काफ़ी अच्छा ये कैमरा है और आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और दूसरा कैमरा हम बताएंगे जो ई एन टी डॉक्टर्स हैं उनके लिए या डेंटिस्ट हैं उनके लिए, अगर आपको दांत के अंदर का कुछ दिखाना है या कुछ चीज़ ऐसा है जहाँ पर आप बाहर से कैमरे से शूट नहीं कर सकते, अंदर कान के अंदर या कुछ ऐसा दिखाना है, तो उसके लिए एक कैमरा है, काफ़ी लो बजट का भी है, इकोनॉमिकल भी है, लेकिन वो कैमरे का भी जो क्वालिटी है बहुत अच्छा है और वो है Teslong classic borescope camera system. Borescope camera system है, ये भी उसी तरह का है, यानी प्रोब कैमरा ही है और इसका भी यूज़ आप कर सकते हैं, यानी मेडिकल लाइन में इसका यूज़ मेनली इंजीनियरिंग लाइन में भी बहुत ज़्यादा होता है। अगर कोई इंस्पेक्शन करना है, किसी अंदर में कोई चीज़ देखना है और वहाँ पर कैमरे को अंदर फिट करके भी आप इससे चित्र ले सकते हैं, देख सकते हैं, कुछ काम कर सकते हैं। एनीवे, आज हमने डॉक्टर्स के लिए कैमरा इक्विपमेंट के बारे में जितनी जानकारी होनी चाहिए वो मैंने दी। आप इसमें से कोई भी कैमरा अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जितने भी कैमरे के बारे में बताया गया है ये मेरी अपनी राय है, जो मैंने रिसर्च और एक इन्वेस्टिगेशन किया, उस कैमरे को देखा, उसका क्वालिटी चेक किया, तो मुझे जो अच्छा लगा वो मैंने बताया। आप अपने तरफ से भी कुछ कर सकते हैं और भी बेहतर कैमरा आप सर्च कर सकते हैं। और इसका जो प्राइस है वो जितने भी कैमरे के बारे में, लेंसेज के बारे में, इक्विपमेंट के बारे में मैंने बताया है, तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दिया हूँ और उस लिंक पर जा कर के आप उसके बारे में और डिटेल जानकारी ले सकते हैं और वहाँ से आप परचेज भी कर सकते हैं। कई डॉक्टर्स हैं जो इक्विपमेंट तो खरीद लेते हैं लेकिन उनके पास प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होता है सिनेमाटोग्राफी का या वीडियोग्राफी का, या किस तरह से फिल्म को बना करके एडिट करें या किस तरह का सेटिंग इंटरनली रखें, lights कहाँ पर रखें, कितना इंटेंसिटी में रखें, इस तरह की ट्रेनिंग नहीं होती। वैसे तो हम लोगों का ऑनलाइन ट्रेनिंग होता है, आप ऑनलाइन भी हमसे सीख सकते हैं। अदरवाइज़ हमारा एक और विंग है जहां पर हम लोग ऑफलाइन ट्रेनिंग देते हैं, ऑन साइट ट्रेनिंग देते हैं। आप जहां पर भी आपका डिस्पेंसरी हो, ऑपरेशन थिएटर हो, हॉस्पिटल हो, वहां पर हमारे लोग जाएंगे या विशेष परिस्थितियों में मैं खुद जाता हूं और ट्रेन करता हूं डॉक्टर्स को कि किस तरह से वो फिल्म बना सकते हैं, किस तरह से शूट कर सकते हैं ईजी वे में, कैसे कैमरे की सेटिंग रखें, सारा चीज़ फिक्स करके जाते हैं ताकि आप ईजिली अपना काम कर सकें। तो इसके लिए नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। अगर कोई छोटी-मोटी जानकारी चाहिए तो हम लोग के तरफ से वो फ्री सेवा उपलब्ध है, आपको बताया जाएगा।
और अगर आप चाहते हैं कि प्रॉपर कंसल्टेंसी लेना या ट्रेनिंग लेना तो उसके लिए भी आप बात कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि एक नए सब्जेक्ट पर हमने बनाया, इस पर किसी भी तरह का वीडियो या किसी भी तरह का लेख या कोई भी चीज़ हमें गूगल में नहीं मिला, तो मुझे लगता था कि कई डॉक्टर्स को ये परेशानी हो रही होगी। और आने वाले दिनों में हम इंजीनियर्स के लिए, एडवोकेट्स के लिए या और भी जो प्रोफेशनल्स हैं जो चाहते हैं कि अपने यहाँ पर कैमरा लेकर के शूट करना या कुछ बनाना, कुछ फिल्म बनाना, तो उनको कौन-कौन से कैमरे या कौन-कौन से equipment की ज़रूरत पड़ेगी, उस पर भी अगर आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो मैं उस पर भी अलग से वीडियो बनाऊंगा। नमस्कार।
Hi, I am Priyanka. Twelfth के बाद मेरे छोटे भाई ने सोचा कि IAS, IPS, doctor, engineer, bank, railways exam crack करने का, और उसने कोचिंग क्लासेस में भी एडमिशन ले लिया। मैंने उससे पूछा, तुझे पता भी है इसका सक्सेस रेट बस 2 से 3% ही है, तूने कुछ प्लान भी सोचा है कि नहीं? उसने कहा प्लान बी। फिर मैंने उसे फिल्म मेकर बनने का सजेशन दिया और उसमें मेरी मदद की Digifilming ने। यस, Digifilming ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे कंप्लीट फिल्म मेकिंग की नॉलेज मिलती है और इसका ऑनलाइन फिल्म मेकिंग कोच आपको हिम्मत देता है और इसका 7 डेज का हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल वर्कशॉप आपके सपनों को ऊंची उड़ान देता है। और बस आज देखो मेरा भाई बेस्ट फिल्म मेकर का अवार्ड लेने जा रहा है। इसीलिए कहती हूँ लाइफ में हर एक का प्लान भी तो होना ही चाहिए।
अभी दिए हुए नंबर पर संपर्क करें या लॉग इन करें www.digifilming.in।
आपका है कोई प्लान बी?